हेलो फ्रेंड्स, मैं कल्पना आप सभी का स्वागत करती हूँ sanya gardening चैनल में। आज हम बात करेंगे कि Purple Heart Plant को हम किस तरह से प्रोपिगेट कर सकते हैं। इसकी केयर के ऊपर मेरा वीडियो है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप ऊपर आई बटन से उसको देख सकते हैं। Purple Heart Plant बहुत ही खूबसूरत प्लांट है और इसमें छोटे से पिंक कलर के फ्लावर्स निकलते हैं। तो इसकी प्रोपिगेशन करना बहुत ही ईजी है। इसकी जो कटिंग होती है बहुत ही सॉफ्ट होती है। तो पहले हम इसकी एक कटिंग ले लेंगे जिसमें से हम और भी छोटी-छोटी कटिंग्स निकालेंगे। इसकी कटिंग सॉफ्ट होती है तो आप इसको हाथ से भी चाहें तो बस थोड़ा सा हल्का सा पुश करेंगे और ये टूट जाएगा। तो चलिए हम पहले इसकी कटिंग ले लेते हैं, फिर फिर हम इसे ग्रो करना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने इसकी एक बड़ी सी कटिंग ले ली है। इसकी जो कटिंग होती है बहुत ही सॉफ्ट होती है और इसकी जितनी भी लीव्स है हम इसको रिमूव कर देंगे। नीचे की सारी लीव्स रिमूव कर देंगे और ऊपर की जो सॉफ्ट लीव्स होंगी हम उन्हें छोड़ सकते हैं। अगर आप चाहें तो उन्हें भी रिमूव कर सकते हैं, बट जो बिल्कुल सॉफ्ट सी लीव्स है मैं उसको रहने दूँगी और जो नीचे की जितनी भी लीव्स थी सबको मैंने रिमूव कर दिया। तो इस कटिंग में से तीन कटिंग्स निकल जाएंगी। तो मैं इस तरह से छोटी-छोटी तीन कटिंग ले लेती हूँ। इसकी आप बहुत छोटी सी भी कटिंग लगा देंगे तो भी ये बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाता है। तो इस तरह से मैंने इसकी तीन छोटी कटिंग कर ली। तो तीन कटिंग्स हो गई हैं और अब मैं इसे साइड में रख देती हूँ और एक पॉट फिल कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स इस तरह के एक डिब्बे में मैं इसको ग्रो करूँगी। तो डिब्बे में नीचे मैंने थोड़े से ड्रेनेज होल बना लिए हैं जिससे कि पानी अच्छे से निकल जाए। अब हम इसमें सॉइल भरेंगे। सॉइल में मैंने इसमें कोकोपिट और गार्डन सॉइल को मिक्स किया है और मैंने इसमें कुछ भी नहीं लिया है। तो कोकोपिट और गार्डन सॉइल इसके लिए बेस्ट है और बहुत ही जल्दी इसमें ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी। अगर कोकोपिट नहीं है आपके पास तो आप सिर्फ इसे गार्डन सॉइल में भी ग्रो कर सकते हैं। तो जब हम पॉट में जब सॉइल को फिल करेंगे तो अच्छे से दबा दबा के नीचे फिल करेंगे जिससे कि जो पानी है वो अच्छे से निकल सके। तो पहले हम अच्छे से इसमें सारे जितने भी सॉइल है इसको फिल कर देते हैं। तो फ्रेंड्स सॉइल को हमने अच्छे से भर दिया। अब हम इसमें कटिंग लगाएंगे। तो जो बड़ी वाली कटिंग है इसको मैं इस तरह से बीच में लगाऊंगी और थोड़ी सी ही कटिंग को आपको अंदर इसमें सॉइल में डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। तो इस तरह से छोटी वाली कटिंग को भी हम यहाँ लगा देंगे और एक और जो कटिंग है उसको भी लगा देंगे। तो जिन कटिंग्स में लीफ नहीं है उसमें आप ये ध्यान दीजिएगा कि कौन सा ऊपर वाला पोर्शन है और कौन सा नीचे वाला है, क्योंकि अगर आप ऊपर नीचे गलत कर देंगे तो फिर वो कटिंग अच्छे से ग्रो नहीं होगी। तो आपको ऊपर कौन सा पोर्शन है और नीचे कौन सा पोर्शन है इसका ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। तो जो पोर्शन ऊपर है उसको हम ऊपर रखेंगे और वो लीव्स की जो हमने लीव्स रिमूव की थी उसकी जगह से आपको पता चल जाएगा, अगर लीफ ऊपर की तरफ गई है तो वो पता चल जाएगा कि ये ऊपर वाला पोर्शन। तो इस तरह से हमने सभी कटिंग्स को लगा दिया। कटिंग्स को लगाने के बाद आप अच्छे से पानी दे दीजिए और पानी देने के बाद आप इसे सेमी शेड में रखिएगा। हल्की फुल्की धूप मिलेगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये अच्छे से ग्रो हो जाएगा। तो चलिए मैं इसको कुछ दिन के बाद दिखाती हूँ कि इसका अपडेट क्या होगा।
तो फ्रेंड्स ये देखिए एक हफ्ते मतलब सात दिन के बाद का ये रिज़ल्ट है और सभी में जितनी भी मैंने कटिंग्स लगाई थी सभी में ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। ये देखिए जो बड़ी वाली कटिंग है इसमें ये देखिए ऊपर से लीव्स आने स्टार्ट हो गई हैं और जो छोटी छोटी कटिंग्स थी इसमें एक भी लीफ नहीं थी, बट ये देखिए इस टाइम इतनी बड़ी बड़ी इसमें लीव्स निकल गई हैं। तो जो कटिंग है वो बहुत ही ईजिली और बहुत ही अच्छे से ग्रो हो जाती है। तो इसकी आप छोटी सी भी कटिंग्स अगर कहीं भी लगा देंगे तो ये बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाता है। तो इस तरह से आप Purple Heart Plant को ईजिली ही घर पे ग्रो कर सकते हैं। और कटिंग लगाने के कुछ दिन बाद ही आप देखेंगे ये बहुत सारे इसके प्लांट्स बन जाते हैं और इस प्लांट में ही छोटे-छोटे से कटिंग के पास से ही रूट्स भी डेवलप होती हैं। आप उन रूट्स को भी वहाँ से कट करके और वहाँ से भी अगर प्लांट को लगा देते हैं तो भी प्लांट बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाता है। फ्रेंड्स ये पाँच महीने बाद का रिज़ल्ट है। पाँच महीने के बाद जो कटिंग है वो इतनी अच्छी और ये देखिए कितने ज़्यादा ये ग्रोथ उसमें हो गई है। तो इस तरह से आप ईज़िली ही Purple Heart Plant को घर में ग्रो कर सकते हैं। तो मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। Thank you.